नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK Verma electrical पर। तो इस वीडियो हम डिस्कस करेंगे आपके जितने भी टेक्निकल एग्जाम हैं उनसे संबंधित प्रश्नों के बारे में। इससे पहले भी हम काफ़ी वीडियो अपलोड कर चुके हैं, आप प्ले लिस्ट में जाकर वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। वैसे ये पेपर आपका सत्ताईस आठ दो हज़ार अठारह को आया हुआ पेपर है JVVNL 2018 में। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। निम्न विद्युत धाराओं में से किसे मानव शरीर के लिए खतरनाक समझा जा सकता, समझा जाता है? यानी सबसे खतरनाक आपकी कौन सी विद्युत धारा होगी? तो 50 मिली एम्पेयर की जो विद्युत धारा होती है वो मानव शरीर के लिए खतरनाक मानी जाती है। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। आगे चलते हैं। यदि किसी सर्किट में वोल्टेज घटाकर आधा और प्रतिरोध दोगुना कर दिया जाए तो करंट डैश हो जाएगा, यानी करंट का मान क्या हो जाएगा? तो करंट का मान आपका एक चौथाई हो जाएगा। आगे चलते हैं। किसी श्रेणी सर्किट के सभी परिपथों में निम्न में से कौन सी मात्राएं समान होती है? तो श्रेणी में आपकी करंट का मान समान रहता है और समांतर की बात करें तो समांतर में आपका वोल्टेज समान रहता है। आगे चलते हैं। निम्न संबंधों में से कौन सा सही नहीं है? तो आपको दोस्तों देखना है कौन सा आपका संबंध सही नहीं है। तो पी, तो आपका I is equal to P upon V, I is equal to P upon R under root में V is equal to under root P into R होता है। बाद बाकी आपका ए इसका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि ये P is equal to V upon R square नहीं होता है। तो आगे बढ़ते हैं। जब किसी हीटर का प्रतिरोध एलिमेंट फ्यूज हो जाए, जब हम इसका एक भाग निकालते हैं और इसे पुनः उसी आपूर्ति के साथ जोड़ देते हैं तो हीटर द्वारा ली गई ऊर्जा आपकी, तो ली गई ऊर्जा आपकी बढ़ जाती है। यदि टूटने के पश्चात किसी हीटर को दोबारा जोड़ने पर, उपयोग में लाने पर उसकी ऊर्जा उसके द्वारा की गई खपत ऊर्जा बढ़ जाती है। आगे चलते हैं। 200 वाट और 250 वोल्ट लैंप के प्रतिरोध क्या होगा? तो आपका 312.5 ओम इसका राइट आंसर रहेगा। आगे चलते हैं। 400 वाट के बल्ब 200 वोल्टेज की सप्लाई के साथ समांतर में जुड़े हैं। अगर एक बल्ब फ्यूज होता है हो जाए तो शेष तीन बल्ब आपके रोशनी देते रहेंगे। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। आगे चलते हैं। किस प्रकार के वोल्टेज या करंट को चित्र को दर्श, चित्र में दर्शाया गया है? तो आपका एसी करंट है आपकी ये, तो राइट आंसर आपका ए रहेगा।
आगे चलते हैं, किसी अल्टरनेटिंग मात्रा की आवृत्ति कैसी होती है? तो आपकी प्रति सेकंड पूरे किए गए चक्रों की संख्या आपकी फ्रीक्वेंसी कहलाती है। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। आगे चलते हैं, यदि किसी अल्टरनेटिंग मात्रा का समय काल यानी टाइम पीरियड आपका टी की वैल्यू आपको दे रखी है 0.02 सेकंड है, तो इसकी आवृत्ति क्या होगी? तो इसकी आवृत्ति आपकी एफ यानी 50 हर्ट्ज इसकी आवृत्ति होगी, क्योंकि फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज का ही आपका आवर्तकाल 0.02 सेकंड होता है। आगे चलते हैं, यदि सॉरी किसी डीसी मशीन के एक आर्मेचर में करंट प्रवाह की प्रकृति क्या है? तो आपकी प्रकृति आपकी एसी होती है, क्योंकि उसमें एसी उत्पन्न करती है स्टार्टिंग में आपकी, और कम्यूटेटर आपको एसी में डीसी कन्वर्ट कर देता है। तो राइट आंसर आपका ई रहेगा। किसी डीसी जनरेटर की आर्मेचर कुंडल आर्मेचर वाइंडिंग में एक ईएमएफ प्रवाहित किया जाता है जब वह घूमता है, यानी किसमें घूमता है आपका? जब चुंबकीय क्षेत्र में घूमता है तो एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। किसी डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ डैश से प्रेरित ईएमएफ होता है, तो आपका गतिमान रूप से आपका ईएमएफ प्रेरित होता है, क्योंकि जब कोई चालक चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, तो फैराडे के नियम के अनुसार। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। आगे चलते हैं, अधिकांश डीसी मशीनों में वेंटिलेशन डक्ट्स होती हैं, तो आपकी रेडियल एवं साथ ही लंबवत होती हैं। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। आगे चलते हैं, किसी डीसी मशीन का घूमने वाला भाग कहलाता है, तो घूमने वाला भाग आपका आर्मेचर कहलाता है डीसी मशीनों के अंतर्गत। आगे चलते हैं, किसी डीसी मशीन में रोटर शाफ्ट से डैश होता है, तो आपका की शाफ्ट से की किया हुआ होता है, यानी जोड़ा हुआ होता है। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। किसी डीसी जनरेटर में आर्मेचर करंट से डैश के जरिए प्राप्त होता है, तो आर्मेचर करंट आपका कम्यूटेटर और ब्रुश के द्वारा प्राप्त होता है। तो राइट आंसर आपका ई रहेगा। वेल्डिंग जनरेटर में डैश होगा, तो वेल्डिंग जनरेटर के लिए आपका लेप वाइंडिंग का उपयोग किया जाता है, क्योंकि हाई करंट और लो वोल्टेज इसके अंतर्गत प्राप्त किया जाता है। आगे चलते हैं, डीसी श्रेणी मोटर के घूर्णन दिशा को डैश टर्मिनलों को परस्पर उल्टा कर कर बदला जा सकता है, यानी किसके द्वारा बदला जा सकता है? तो आपको या तो आर्मेचर या फिर फील्ड, दोनों में से किसी एक का बदल दीजिए, उसकी गति बदल जाएगी। तो राइट आंसर आपका ई रहेगा। एक मेगा ओम प्रतिरोध किसके बराबर होता है? तो एक मेगा ओम प्रतिरोध बराबर एक हज़ार ओम के आपके बराबर होता है। मेगा मेगा की मेगा होता है आपका दस की पावर सिक्स ओम के बराबर होता है। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। ट्रांसफार्मर एक उपकरण है जो डैश के लिए उपयोग में लाया जाता है, तो आपका बिना किसी प्रत्यक्ष कनेक्शन के एक परिपथ से दूसरे परिपथ में आपका विद्युत स्थानांतरण करने के लिए किया जाता है। आगे चलते हैं। एक ट्रांसफार्मर जिस वक्र को विद्युत ऊर्जा प्रदान की जाती है उसे डैश कहा जाता है, यानी क्या कहा जाता है उसे? तो उसे प्राथमिक वक्र कहा जाता है। आगे चलते हैं। तीन फेज ट्रांसफार्मर में शामिल क्या होता है? तो आपका तीन फेज में आपका तीन प्राथमिक और तीन द्वितीयक वक्र यानी कुंडलन होते हैं। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। आगे चलते हैं। एक सामान्यतः आधार ट्रांजिस्टर में IC is equal to zero point nine seven milli ampere, I B तीस मिली एम्पियर है, तो प्राप्त विद्युत धारा अल्फा का क्या मान होगा? तो अल्फा का मान आपका पॉइंट नाइन सेवन इसका राइट आंसर रहेगा। और आपको ध्यान रखना है कि अल्फा का मान सदैव एक से ही कम ही प्राप्त होता है। एक ट्रांसफार्मर में द्वितीयक वक्र यानी कुंडल में प्रेरित वोल्टेज होती है तो आपकी प्राथमिक वोल्टेज के साथ 180 फेज से बाहर होती है। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। आगे चलते हैं। थ्री फेज आपूर्ति के किसी भी दो फेजों के बीच फेज अंतर क्या होता है? तो आपका 120 अंश का अंतर होता है दो फेजों के बीच। आपने देखा होगा इस प्रकार से आपका कुंडलन के बीच आपका कोण बना दिया जाता है। तो इसका मान आपका एक सौ अस्सी, सॉरी एक सौ बीस डिग्री होता है। एक ट्रांसफार्मर में संरक्षक का कार्य है, यानी आपको कंजर्वेटर का क्या कार्य है? तो कंजर्वेटर का कार्य आपका बाहरी वायु के संपर्क में आए बिना तेल के विस्तार और संकुचन का ध्यान रखना इसका कार्य होता है। आगे चलते हैं। हमें प्लस माइनस पाँच परसेंट सहनशीलता के साथ सैंतालीस किलो ओम के मान के प्रतिरोध की आवश्यकता है। इस प्रतिरोध पर बैंड अनुक्रम होना चाहिए। तो आप निकाल सकते हैं B B Roy good boy very good wife से आप निकाल सकते हैं। तो राइट आंसर आपका ये निकल कर आ जाएगा, ई आपका। एक चुंबकीय संपर्क डैश द्वारा संचालित होता है, तो चुंबकीय संपर्क आपका कुंडली द्वारा संचालित किया जाता है। तो राइट आंसर आपका ये रहेगा। यदि एक तीन फेज वाली मोटर केवल दो फेज के साथ चलती है तो इसे फेजिंग, सिंगल फेजिंग कहा जाता है। तो इसके अंत मोटर, मोटर का कुंडलन आपकी जल जाएगी। यदि कुंडली का प्रतिरोध दस पंद्रह ओम, कुंडली की प्रतिबाधा पच्चीस ओम, तो अपरिवर्तनीय प्रतिक्रिया क्या होगी? तो राइट आंसर आपका दस ओम निकल कर आ जाएगा। आगे चलते हैं। नो वोल्ट कॉइल के साथ एक ऑन ऑफ स्विच को क्या कहा जाता है? तो आपका चुंबकीय स्टार्टर कहा जाता है, नो वोल्ट के साथ जो आपका कनेक्ट रहता है। तो राइट आंसर आपका ये रहेगा। आगे चलते हैं। एसी नो वोल्ट वोल्टता नहीं, कुंडलन के आर्मेचर से लगातार चींची की आवाज़ को इंगित करता है, यानी किसको इंगित करता है? तो आपका शेडेड रिंग में ओपन सर्किट फॉल्ट इसको आपका प्रदर्शित करता है।
आगे चलते हैं। एक तीन फ़ेज़ प्रेरण मोटर अधिकतम निर्धारित बलाघूर्ण विकसित करने के लिए करने वाले एक भार पर परिचालित हो रही है। क्या होगा जब मोटर के परिचालन के दौरान बाहरी मेंस विद्युत में से एक बाधित हो जाता है, यानी एक आपका सप्लाई से तार कनेक्ट हो जाता, डिस्कनेक्ट हो जाता है, तो क्या होगा? तो आपका मोटर परिचालित होती रहती है और लेकिन अधिक विद्युत धारा आपकी खींचती है। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। डीओएल प्रारंभिक के माध्यम से प्रारंभ होती है, यानी स्टार्टर के माध्यम से प्रारंभ होती है। तीन फ़ेज़, तीन हॉर्स पावर, तीन फ़ेज़, चार सौ पंद्रह वोल्टेज, पचास hertz square cage inductor induction यानी प्रेरण मोटर के बैकअप फ्यूज की श्रेणी क्या होगी? तो आपकी सोलह एम्पेयर का आपको फ्यूज निकाला, निकालना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा। चलते हैं आगे चलते हैं। समांतर एसी परिपथ में शक्ति घटक को डैश द्वारा निर्धारित किया जा सकता है। तो आप किसके द्वारा निर्धारित किया जा सकता है? आपको cos phi is equal to G upon Y के द्वारा निकाला जा सकता है। आगे चलते हैं। बैकअप फ्यूज का उद्देश्य के विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करना है, यानी किसके विरुद्ध? आपका शॉर्ट सर्किट के विरुद्ध प्रदान करता है सुरक्षा आपका। मोटर परिपथ में विद्युत अधिभार सुरक्षा का उद्देश्य मोटर की डैश से सुरक्षा प्रदान करना है, यानी ओवरलोड जो प्रोटेक्शन होता है वो किसके द्वारा होता है? वो आपका अनवरत अति विद्युत धाराओं से सुरक्षा प्रदान करता है। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। यदि एक परिचालित तीन फ़ेज़ प्रेरण मोटर के प्रारंभ का प्रारंभ बटन दबता है और मोटर गुंजन की आवाज़ से प्रारंभ होती है लेकिन परिचालित नहीं होती है, तो संभावित समस्या क्या है? तो आपका एक फ्यूज उड़ गया है और मोटर में सिंगल फेजिंग हो गई है। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। पैंतीस एस डब्ल्यू जी की उचित विद्युत धारा क्या होगी? तो आपकी पाँच एम्पेयर इसका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि पैंतीस एस डब्ल्यू जी का तार आपका पाँच एम्पेयर की धारा आसानी से सहन कर सकता है। एक रेडियो अभिग्राही अभिग्राही में हम ट्यूनिंग नियंत्रण को घुमाने के लिए के द्वारा किसी भी वांछित स्टेशन को ट्यून कर सकते हैं। ऐसा करके हम डैश परिवर्तन कर सकते हैं, यानी क्या परिवर्तन कर सकते हैं? तो आपकी धारिता को परिवर्तित कर सकते हैं। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। एक संधारित्र की रेटिंग 25 माइक्रोफैराड 12 वोल्ट दी जाती है और इसके सिरों टर्मिनल के समीप प्लस चिन्ह भी लिखा है, संधारित है, तो आपका पॉली कार्बोनेट प्रकार का आपका कैपेसिटर कैपेसिटेंस है। तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। एक ट्रांजिस्टर सौ सौ माइक्रो एम्पेयर की की आधार विद्युत धारा को खींचता है, जबकि ग्राही की विद्युत धारा दस मिली एम्पेयर है। अल्फा और बीटा के मानों की गणना कीजिए। तो अल्फा और बीटा के मान आपके Zero point nine nine zero और हंड्रेड इसके राइट आंसर रहेंगे। आगे चलते हैं। लंबाई में दो किलोमीटर और अनुप्रस्थ काट क्षेत्र पर पाँच एम एम स्क्वायर के तांबे के तार के प्रतिरोध की गणना कीजिए। यदि प्रतिरोधक का मान एक दशमलव सात गुणा दस की पावर माइनस छः ओम है, सेंटीमीटर है, तो राइट आंसर आपका सिक्स पॉइंट एट ओम निकल कर आ जाएगा। आगे चलते हैं। पावर कंट्रोल सर्किट में एस क्यों उपयोग किया जाता है? तो आपका एक छोटे गेट करंट एक बड़े लोड वाले करंट की स्विचिंग को नियंत्रित कर सकता है, तो राइट आंसर आपका सी रहेगा। क्रोबार प्रोटेक्शन यूनिट का इस्तेमाल डैश के लिए किया जाता है, तो आपका ओवरलोड के विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करने के लिए किया जाता है। राइट आंसर आपका ई रहेगा। आगे चलते हैं। पावर एम्पलीफायर के रूप में इस्तेमाल होने वाले ट्रांजिस्टर आमतौर पर धातु की प्लेट पर लगाए जाते हैं ताकि, यानी क्यों स्थापित किए जाते हैं धातु की प्लेट पर? काम करने के दौरान उनमें उत्पन्न हुई ऊष्मा को रेडिएट किया जा सके, यानी ऊष्मा को ट्रांसफ़र करा जा सके, इसलिए उसका धातु का प्लेट लगाई जाती है। आगे चलते हैं। ट्रांजिस्टर के अंकन में पहला अक्षर इसाकी, इसकी मतलब डैश को दर्शाता है, दूसरा अक्षर इंगित करता है, यानी पहला अक्षर अक्षर आपकी सामग्री और दूसरा प्रयोग को दर्शाता है। तो राइट आंसर आपका ए रहेगा। डायोड के कार्य की तुलना डैश के कार्य से की जाती है, यानी स्विच के कार्य से की जाती है। तो राइट आंसर आपका डी रहेगा। डायोड बी वाई एक सौ सत्ताईस में बी का मतलब और वाई का मतलब क्या है? तो आपका सिलिकॉन रेक्टिफायर, यानी बी का मतलब आपका सिलिकॉन पदार्थ हो गया आपका, और वाई का मतलब रेक्टिफायर, यानी इसका कार्य इसका रेक्टिफायर। तो राइट आंसर आपका बी रहेगा। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उम्मीद है आपको समझ आए होंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक बने रहें हमारे चैनल पर और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।